हल्लो भाईयो इस वीडियो के अंदर अपने आपर बात करेंगे जो सुपर समेश T20 का मैंस का यहाँ पर फाइनल मुकाबला होगा जो खिलाज आएगा ओकलेंड एसेज और केंटरिबरी किंग्स के बीच में तो इस मेंच की में आपको पूरी की पूरी जानकारी इस वीडिय के अंदर डीटेल में देने वाला हूँ एक चीज आप जरूर में ध्यान में रखना कि आपर कुछ बड़े चेंजे स्कॉर्ड में हुए हैं जो मैं आपको वीडियो में बताऊंगा बस आपको वीडियो जो है वो लाश्ट तक वाच करना है तो बिना दे रही किये वीडिय पार्क आउटर ओल पे लेकिन यह जो मुकाबला यह खेला जाएगा एडन पार्क का जो में ग्राउंड है ना जहां पर यहां पर न्यूजलेंड और पाकिस्तान के वीच में T20 भी खेला गया था वहीं पर यह फाइनल मुकाबला खेला जाएगा तो देख लेते हैं यहां पर सबसे पहले तो को इंपोर्टेंट चीज कहा है भाईयों अगर आपने आप तक टेलीग्राम चनल को जो नहीं कहा है तो सबसे पहले आपको टेलीग्राम चनल को जरू जोइन करना चीए क्योंकि देखो यहां पर फाइनल टीम तो आपको मिलती है लेकिन उसके अलावा बेटिंग ओडर हो गया और लास मोमेट जतनी वेबडेट्स आती है सारी आपको टेलीग्राम चनल का जो लिंक है एक तो आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा दूसरा आप कमेंट सेक्शन में जाओगे तो वहां पर जो पहला कमेंट आपको मिलेगा टॉप पर पिन किया हुआ उसमें भी आपको टेलीग्राम चनल का लिंक मिल जाएगा तो दोनों जगे से जाकर आप बहुत आसानी के साथ टेलीग्राम चनल को जोईन कर सकते हो अभी यहां पर देखो सबसे पहले अपर डिसक्स कर लेते हैं पिछी रिपोर्ट तो पिछी मैच जीते हैं यहां पर केंटरबरी की टीम ने तो अगर हैट्ट्रेट में अगर आप देखोगे न तो ओकलेंड की टीम का प्रणा काफी ज़्यादा बाहरी रहता है वेन्यू की बात करूँ तो यहां पर जो लास्ट दो टी-20 इंटरनेशनल के मैच यहां पर हुए हैं उ तो ओवरॉल अगर आप देखो कि तो यहां पर फास्ट बोलर्स को ज्यादा विकेट्स मिलेते एस कंपेर टू इस्पिनर से यह चीज़ ध्यान में रखके चलिएगा एवरेज स्कोर यहां पर 170-200 बनता है थोड़ा सा हाई स्कोरिंग टाइप यह वेन्यू रहता है तो एक का लास्ट मेच में बेटिंग ओडर था ना लगबग वही रहने वाला है क्योंकि जो एलिमिनेटर में इनकी टीम खेली थी वही टीम यहां पर खेलने वाली और स्कोर्ड भी इनका लगबग वही सेम है ओपन करेंगे यहां से चार्ड बाउस और टॉम लेतम वन डाउन दि लेही इस मेच में भी आपको प्लेंग लेओन दिख जाएगी विज बैटिंग ओडर अब यहां पर इन सभी प्लेयर्स के स्टैट्स देख लेते हैं वेन्यू पर भी और हेट्टोड में भी क्या इनके रिकॉर्ड दे तो देखो यहां से ओपन कौन कर रहा है चार्ड बात करूं तो हेट्टोड में 16 मेच में 326 रन है और वेन्यू पर अगर आप देखो के दो मेच में 28 रन है और इसके जो लास्ट के 6 मेच है यहां पर आप देखो लास्ट के तीन मेच में यह बंदा बहुत अच्छी फों में आया पिच्छासी पैटिस चालिस तो टीम में आपके बिल्कुल होना चीए तॉम लेतन की बात करूं हेट्टोड में 11 मेच में 294 चोविस का अवरज है वेन्यू पर अगर आप देखो के तीन मेच में 53-26 का अवरज है उतना खास रिकोर्ड इस वेन्यू पर नहीं है लास्ट के 6 मेच देखो के 5, 14, 44, 62, 60, 0 वलब लास् बात करूं तो यह भी बहुत अच्छी फोर्म में आपर चल रहे हैं तेरा है चेतर नोट आउड इक तालिस नो बयावन एक हैं हैं हैट्टोड में आप देखो के 9 मेच में 164 रहन है और वेन्यू पर एक में चार रहन है ध्यान रखो इनका हैट्टोड और वेन्यू पर रि हेट्टोड में रिकोर्ड बहुत खराब है 19 में 179 का अवरेज 5 ही विकेट है और वेन्यू पर अगर आप देखोगे एक मेच में 5 रण 5 का अवरेज एक विकेट है बात करें आप नमबर 5 पर आपको दिख जाएंगे मिचल है जो कि इनके विकेट की पर है इनके नाम भी शे के करीब दिखते हैं आपको 19 है 9 बेटिंग है 16 है 36 है 19 है और 2 है हेट्टोड में एक मेंच में 42 है वेन्यू पर खेले लिए यह जो प्लेयर है बेवन जेकब यह आपके ग्रेंड लिग में काम आ सकते हैं स्मोल लिग में तो मेरे साब से उतने से पिक रहेंगे लिए तो इनकी भी अपने यहां पर बात कर लेते हैं तो नंबर साथ पर आपको दिखेंगे जकेरी फोक्स जो की important है दो दरपां important है क्योंकि नीचे आके hitting भी देंगे साथ के साथ यह आपको 3-4 ओवर भी डाल के देंगे लाश्ट के 6 में अगर आप देखोगे तो टोटल इनके ना 3 मुकाबले खेले हैं जिसमें 2 विकेड है जो की इनको 1 ही मैच में मिलेते हैं हैं 11 मेच में 89 विकेड हैं वेन्यू पर 3 मेच में 49 3 विकेड है है हैं हैं आपके लिए इस मैच में ट्रॉंप का काम कर सकते हैं बहुत कम इनका selection rate है लेकिन अगर यहां पर canterbury की टीम ने पहल विकट में ऑख्लेंट की टीम के खिलाब और वेन्यू पर एक मैच में जीरो विकट है लेकिन अगर इनकी टीम पेले बोलिंग करते हैं आप इनको रख सकते हो बिलकुल टीम में इस चोडी है यहाँ पर इनके नाम तीन मैच में एक विकट है है हेट्वर्ड में 16 मैच में 14 व इसलिए मैं क्या करूँगा मैं इनके ज्यादा बोलर यहाँ पर पिक अभी के लिए नहीं करूँगा आप चाहो तो यहाँ पर देखो जकेरी फॉक्स को तो मैं टीम में रखने वाला हूँ मैं आपर मैट हैंडरी और काइल जेमिसन इन दोनों को और विलियम और और उपको इनको मैं तब ही इनमें से कम से भी कम दो को तब ट्राई करूँगा जब इनकी टीम पहले बोलिंग करेगी अगर इनकी टीम पहले बोलिंग नहीं करती हैं तो फिर मैं ओकलेंड के बोलर यहाँ पर ज्यादा टीम में रखने वाला हूँ अब देख लेते हैं इनके स्टार् तो यहांपर इनके नाम तीन विगेट है और बल्ले से यहाँ पर पच्चिस पच्चिस नो रण की पारी है और एंगस मेकंजी भी यहां पर स्कॉर्ड में अनौंस हुए है लास्ट के च्छे मिच में इनके नाम अगर आप देखोगे तो टोटल यहां पर लगबग साताथ व पुर्ट किड है studying इनके वर डालने वाले प्रेयर थे मैट हैं। अब देख लेते हैं हुआ रहा हुआ उक्लेंट की टीम की प्लेंग्लिय lobster उसकी है तो आकलैंड की टीम है ना सब्सक्राइब में कुछ बड़े बदलाव भुल यहां पर है तिन इनके जो बड़े प्लेर हैं ओन्प और बर पंगे लॉबर बोनल्ट आप तो यह इनका most likely playing 11 रहेगा with betting order अब इनके यहां पर stats देख लेते हैं इसी betting order के साथ कौन से player के क्या stats हैं तो देखो Finn Allen जो हैं तीन match खेले हैं इस जो टूनामें twice में क्योंकि ज्यादा तर यह national duties पे रहे हैं तो तीन match में क्या किया है 26, 50, 78 बहुत अच्छी आपके लिए मस्ट पिक हैं जरूर होने चीए सीन सोलिया ओपन ही करने जाजातर में हेट्टोइड में 15 में 192 विकेट वेन्यू पर तीन में 72 जीरो विकेट हैं लास्ट के अगर आप इनके 6 मेंच देखोगे तो वहाँ पर लगबग हर मेंच में इनोंने 3 से 4 ओवर डाल के दिये हैं विकेट इनके नाम टोटल 4 है और बल्ले से आप जीरो तेरा सरसट नोट आउट 6 नो और 21 हैं तो काफी अच्छा रिकोर्ड है सीन सोलिया के लिए बिल्कुल यह टीम में बनते हैं आपके लिए स्पेशली अगर पहले बोलिंग कर रही है इनकी टीम तो मांक चैप में लोग इनको इगनोर करेंगे लेकिन बहुत अच्छे प्लेयर है पहले मेच में नो रन जीरो विकेट है दूसरे में 38 जीरो विकेट है मलब यह थोड़ी बहुत पार्ट ताइम बोलिंग देता है उस दोसो चौटर 34 कावरेज वेन्यू पर तीन मेच में 392 कावरेज अच्छा प्लेयर है यह वी चैम फ्लेचर है नंबर पांच पर दिखेंगे चैम फ्लेचर देखो उसी कंडिसन में काम आ सकते हैं जब इनके टॉप से विकेट गिरेंगे लेकिन देखो चैम फ्लेचर इनको उतना मोका ही यहां पर नाम मिले विलियम और डॉनेल दिखेंगे आपको हेट्टर में 4 में 111 वेन्यू पर एक में दो रन लास्ट के दो में पेटालेश 24 उससे पहले तो इनको उतना मोका ही नहीं बिल रहा ता और काफी नीचे बेटिंग कर रहे हैं तो अभी के लिए मैं लगता नहीं है तो कि जहातर नीचे बेटिंग करते हैं एक आदो और कभी कभी डाल लेते हैं लास्ट के छे में आप देखो पांच ओवर डालके एक विकेट हैं बल्ले से गर आप देखो कि तीन नो बेटिंग नो बेटिंग उननीस नोट आउट हैं देन्रू फोंस यह इ लुकडी फर्कूशन यहां पर दिख सकते हैं तीम में पांच विकेट हैं नाम हैट्टुएट में सात में पांच विकेटबधर वेन्यू पर साथ में 16 विकेट हैं इस वेन्यू पर इनका रिकॉर्ड जो एना बहुत तगड़ा है ध्यान में रखना और अगर इनकी टीम प स्पिनस को थोड़ी से कम हेल्प है बेंजामिल लिस्चर की बात कुर तो लास्ट के छह मैंच अगर आप देखोगे तो इनके भी जो बोलिंग का रिकोर्ड है बहुत अच्छा है लास्ट के छह मैंच में दस विकेड हैं हेट्टर में 11 में 14 विकेड है और मैंन्यू पर भी इ सब्सक्राइब कर सकते हो अभी यहां पर अपन देख लेते हैं के स्टार्टिंग देथ ओवर्स तो देखो इनका जो स्कोर्ड में बारवा प्लेयर हैं वह एक ही प्लेयर हैं आप पर जोक मेंच जी जिसके खेलने के चांसे मेरे को बहुत कम लग रहे हैं तीन मेंच में ती बता दिया जो जो प्लेयर अवेलेबल थे मैंने सब के स्टैट्स बता दिये अब देखो मुकाबला डिपेंड करेगा पूरा का पूरा टॉस के उपर तो टॉस के बाद में जितनी भी फाइनल अपडेट्स आएंगी टॉस को लेकर और क्योंकि अगर देखो केंट्रिपरी पहले बोलिंग करेगी तो आपको उनके बोलर रखने पड़ेंगे काईल जेमेशन में अगर इनकी टीम पहले बोलिंग करती है ओकलेंड की तो फिर अपने लिए गेम और बेच्छा बन जाएगा तो अभी अपन टीम मुसीब साफ से बनाएंगे जब यहाप पर पहले बोल देमोर टीम है मैंने अबर अभी के लिए कोन को से प्लेर को रखा हुआ है तो मेरी जो टीम है वो टोटली इन फैवर और ओकलेंड है जब ओकलेंड की टीम पहले बोलिंग करेगी उस इसाफ़ को मेरे टीम है तो मैंने आपर रखा हुआ है किसको Tom Latham को रखा है पिन एलन को रखा है हेंडि निकल्स और मार्क चैपमेन को मैंने रखा हुआ है इनके अलावा रोबर्ट ओडोनेल और चाट बाउस को रखा हुआ है नीचे अगर आप देखोगे उल्ड रौंडर सेक्सन से सीन सोलिया और फोक्स को मैंने रखा हुआ है और बोलिंग सेक्सेस है डेनरू फॉर्स लूइस डेलपट और यहां से बेंजामिल लिश्चर को रखावा है तो अभी के लिए मेरे ये टीम है क्याप्टन सीन सोलिया बोईस क्याप्टन फिन एलन है लेकिन ये फाइनल टीम नहीं है फाइनल टीम डिपेंड करेगे टॉस के ओपर जो कि आपको टेलीग्राम चैनल पर मिलेगी टेलीग्राम चैनल का लिंग वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और कमेंट सेक्षन में दिया हुआ है तो जल्दी से जाकर जोइन कर लिजिए ये वीडियो लास्त तक देखने लिए thank you